राव नर्बीर के सामने टिक पाएंगे कॉंग्रेस के वर्धन यादव। बाशापूर विधान सभा में कॉंग्रेस को जीत दिला पाएंगे वर्धन यादव। कुमुंत्री राकेश जोलताबाद कॉंग्रेस या बीजेपी किसे पहुँचाएगी नुकसान बाशापुर की कौन समहा लेगा दोजार चोबीस में बाश्चाहत नमस्कार दोस्तों मैं नाम है राज के वर्मा और आप देख रहे हैं रिपोर्टर जी अगर आपने रिपोर्टर जी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले रिपोर्टर जी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजे और कोई के ताजा हालात जो है वो हर्याना में चुनावी किस दिशा में जा रहे हैं और किस तरह के बने हुए हैं जीत की तरफ कोन आगे बढ़ रहा है और जीत से कोन पीछे है ये तमाम फैक्ट्स भी हम आपके लिए लगातार लेकर आ रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह ह कि हर्याना का ये रन हर्याना का विधान सबाद चुनाओ 2024 का कौन सी पार्टी जीतने वाली है बीजेपी कॉंग्रेस अपने अपने दावे हैं बाकी जो दूसरे दल है जेजेपी है बसपा है इनलो है आमादमी पार्टी है ये कही ना कहीं कोशिश यही कर रही है कि इस बा मुकाबला है वो बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच में है और इसमें बाजी कोन मारेगा ये तो घैर आर्ट सारी को बिलकुल साफ हो जाएगा जब नतीजे 2024 हर्यान अविधान सबाद चुनाओ के आएंगे लेकिन इस सब के बीच कॉंग्रेस ओ या बीजेपी दोनों ही प बैठ गए हैं तो ये भी अपने आपने बड़ी चिंता की बात और टेंशन दोनों पार्टियों के लिए बनी हुई है इस टेंशन से किसी तरह से पार पाने के साथ-साथ इन्हें आपस में भी एक दूसरे को चुनोती देनी है तकर देनी है और इसी तकर के सहरे ये दोनों जीत के साथ अब तीसरी बार हर्याना में बीजेपी सरकार बनाएगी तो इस पर भी आप हमें कमेंट्स कर जरूर बताइए लेकिन इस सब के बीच बात करते हैं बाशापूर सीट की बाशापूर सीट पर भी काफी रोचक और कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है बीज वर्धन यादव पर भरोसा जताया है अब ये जो भरोसा है इसे बनाए रखने में बचाने में वर्धन यादव कितने काम्याप होंगे ये अपने आपने बड़ा सवाल है और इस सब के बीच बड़ा सवाल ये है कि राव नर्वीर के सामने टिक पाएंगे वर्धन आदव के पास ऐसी कौन सी स्टेंथ है या वो कौन-कौन सी ऐसी चुनोतियां हैं जो उन्हें मुश्किलों में डाल सकती है या इन मुश्किलों से बाहर निकाल सकती है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि राव नरवीर के सामने कॉंग्रेस के वर्धन यादव टिक पाएं कॉंग्रेस के वर्धन यादव या बीजेपी के राव नरवीर सिंग अनुभाव की बात करें तो क्या अनुभाव के सामने यूवा जोश जो है उससे बात बन पाएगी क्योंकि अनुभाव जो है उसकी अपनी स्टेंथ है और यूवा जोश है जोश जो है उसकी अपनी स् परवत होती है और इसी स्रेंद के साथ कहीं ना कहीं आप चुनाओ को जीत की तरफ आगे बढ़ाते हैं तो ऐसे में राव नर्बीर के सापास जो है बड़ा अनुभाव है तीन बार वो विधायक रहे और तीनों बार मंत्री भी रहें तो एक लंबा चुनाओ लड़ने का अन प्षडे हुए हैं और अगर बात करें पूरी विधान सभा की कि हर्याना की सबसे बड़ी विधान सभा बाश्यापूर है पांच लाग से जादा वोट जो है वह बाश्यापूर में है और इस पूरी बाश्यापूर विधान सभा को नापना अपने आप में बड़ी चुनो जो है अपना पहला चुनाव यहां पर लड़ रहे हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि बाश्यापूर के लोगों का साथ कितना वर्धन यादव के साथ में हैं उनके पास में क्योंकि अगर मास लीडर की बात करें तो उसे बनने में अभी वर्धन यादव को समय लगेगा तो भीड जुटा लेना और मास लीडर बन जाना इन दोनों में बड़ा फर्क है तो कहीं न कहीं यह भी एक बड़ा फैक्टर है जो राव नर्बीर को फेवर करता है कि वो बाश चहरा इस पूरे इलाके में है राविंदर जीत के अलावा तो ऐसे में एक इतने बड़े अनुभवी नेता को हरा पाना कितनी बड़ी चुनोती वर्धन यादव के लिए होगी यह अपने आप में बड़ा सवाल होगा और इसके लिए क्या कुछ तैयारिया क्या कुछ रण यह है कि जो एक और तीसरा उम्मीदवार चुनाओ के मैदान में है जिसे हलका नहीं माना जा सकता है वो है कुमुद्नी राकेश दोलताबाद जो की राकेश दोलताबाद की पत्नी है उनकी मृत्यू के बाद अब वो उनकी जेंगे चुनाओ के मैदान में खड़ी हुई है अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि कुमुद्नी राकेश दोलताबाद जो है वो किसकी टेंक्शन सबसे जादा बढ़ाने वाली है राव नर्वीर सिंग की या वर्धन यादव की क्योंकि कहीं न कहीं एक बड़ा डेंट जो है कुमुदनी राकेश दोलताबाद इस चुनाओं में दे सकती है इस बात की संभावना काफी हक तक है अब वो कितना डेंट दे पाएंगी ये भी खेर 8 अक्टूबर को ही साफ होगा लेकिन जिस तरह से चुनाओं आगे बढ़ र और जीत का तो ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि राकेश दोलताबाद के पास जो वोट मैंक आया था उसे कितना मैंटेन कुमुदनी राकेश दोलताबाद कर सकती है उसमें कितना इजाफा कर पाएगी या फिर वो बहुत जादा नीचे घट सकता क्योंकि घटने क कि भी संभावना बहुत जादा है क्योंकि दोनों को ही एक साथ नहीं किया जा सकता एक सिंपैथी वोट जो है वो कुमुदनी राकेश दोलताबाद के साथ जा सकता है लेकिन जिस डेंट की बात कर रहे हैं वो डेंट देने की शमता में कुमुदनी राकेश दोलताबाद है इसको नहीं भूला जा सकता, इसे खारिज नहीं किया जा सकता, तो सवाल सबसे बढ़ा यही है, कि इन दोनों में से किसे, कुमुद्नी राकेश डोलता बात जो है, वो चुनोती देगी या किसकी टकर, टेंशन जो है, वो बढ़ाएंगी, तो आपको बता दे कि बाश्या बाश्यापूर सीट पर है, इसके अलावा दलित वोटर्स की बात करें, तो यह संख्या है 94,088 की, और अगर इन दोनों को मिला दें, तो यह करीब करीब एक लाख 58,000 के आसपास बनती है, तो वहीं अहीर वोटर की बात करें, तो एक लाख 12,390 अहीर वोटर यहां पर है, कुल बाश्यापूर विधान सभा की वोट की बात करें, तो वो है 5,17,942, तो यह वोट है टोटल, यहां और इन ही वोट में से इन तमाम उमीदवारों को एक बड़ा नंबर चाहिए जीत के लिए, अब वापस आते हैं कि दलित और जाट वोटर्स का जिक्र आखिरकार हमन कि बीजेपी से जो जाट और दलित वोटर है वो नाराज है, और यह जो जाट और दलित वोटर है कहीं ना कहीं अपने आप में deciding factor साबित होगा पूरे हर्याना में, और जहां जहां जिन विधान समाओं पर इनकी संख्याँ जादा है तो जाहिर सी बात है वहां पर भी यह लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि यह जो नाराज जाट और दलित वोटर है, क्या सिर्फ वो सिर्फ बीजेपी को छोड़ कर कॉंग्रेस के पास ही जाएगा तो ऐसा नहीं है, अगर इन्हें कोई और मजबूत विकल्प दिखता है तो यह वोट बैंक दूसरी जेंग की तरफ जा सकता है और दलित वोटर में भी यह काफी बड़ी सेंद मारी कर सकती है, और इसके अलावा जो जो वोटर नाराज है बीजेपी से वो भी यहाँ पर जा सकते हैं, तो ऐसे में एक बड़ी संभावना है कि जो वोट कटेंगे, वो कॉंग्रेस के वोट राकेश काम्याब रहेगी, यानि कि अगर बाश्यपूर की फिलहाल की तस्वीर और स्तिती की बात करें, तो सबसे बड़ा नुकसान कुमुद्री राकेश जोलताबाद, वर्धन यादव यानि कि कॉंग्रेस को यहाँ पर पहुचाती हुई, दिखाई दे रही है, और ये अपने आप में बड़ी टेंशन कहीं ना कहीं वर्धन यादव के सामने होगी, और इसलिए हम कह रहे हैं कि राव नर्बीर के सामने तिक पाएंगे वर्धन यादव, यानि कि क्या वो ये चुनाव जीतने में काम्याब हो पाएंगे, क्योंकि कई ऐसे फैक्टर्स हैं, जिन से उन पुद्नी राकेश डोलता बाद से जो चुनोती मिलनी है, जो नुकसान होना है, उसकी बात कर लेंगे, तो ये तमाम ऐसे वो फैक्टर्स हैं, जो 2024 के विधान सभा चुनाव में वर्धन यादव के लिए टेंशन बने हुए हैं, और खत्रे की घंटी भी लगातार बजा र तो दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब करना ना पूले, नमस्क्राइब